कववा यम्राज का प्रतीक माना जाता है। इसलिए कववे को हम पर प्रशन होते हैं। तथा हमारे जीवन की काफी सारी परेशानी कम हो जाती है। अगर आपको आपकी किसी सत्रू से भै है तो लगतार 21 दिन तक कववा को रोटी खिलाने से सत्रू भै से शुटकारा मिल जाता है कववा को सनी देवता का परतिक भी माना जाता है अगर आप सनी वार के दिन कववा को रोटी खिलाते हैं तो सनी देवा पर प्रशन होता है आपकी कुंडली के स्तारे बुरे देशों का निवारन हो जाता है इसके पश्चाद आपके सभी कश्टों का निवारन होता है अगर आपका बिजनस में या फिर घर में कोई भी आर्थिक नुक्सान हो रहा है तो कववे को रोटी खिलाने से ऐसे नुक्सान से बचा जा सकता है कववे को रोटी खिलने से घर में शुक्सानती की वातावरण जो है बना रहता है गाइस आज की इस वीडियो मैंने थम्डिल में आपने देखा होगा कि सर पे कववा अगर आपके सर पे बैठ जाए तो क्या होता है तो कववे के बहुत सारे फायदे होते हैं लेकिन आज आपको बताने वाले हैं कववे अगर आपके सर पे बैठ जाते हैं तो क्या होता है अगर कववा आपके सिर पर बैठता है या कहीं से भी आकर आपके सिर को स्पर्स करके चला जाता है यह एक सुभ संकेत माना जाता है इसका अर्थ यह होता है कि बहुत जल्दी ही आपकी उन्नती होने वाली है आपको आर्थिक तंगी से चल रहा है तो वो भी चलने वाला है आपका अगर बिजनस में कोई भी नुकसान हो रहा है तो वो ठीक होने वाला है और आपके किसी भी तरह के दुखों का निवारन होने वाला है तो सर पे अगर आपके सिर पे अगर कववा बैठ जाता है तो आज की वीडियों मैंने आपको बताए कि सिर पे अगर कवब आपके शिर पे बैठ जाया है तो आपको क्या लाव होता है。 तो कैसा लगा वीडियो बताए नीचे कमण करके फिर्हाल आज के लिए बास इतना ही गाईज, थैंक्स for watching this video, गाईज, बबाएन टेक केर!